Students, welcome back to Sandipani Educational Academy. चलो, हमने हमारे लास्ट वीडियो में जो हमारा यूनिट थ्री है Junk art, उसको हमने स्टडी किया था। Today we start our exercise. Okay, चलो हमारी फर्स्ट एक्सरसाइज है व्हाट डिड यू लर्न, कि आपने क्या सीखा। यहाँ पे दो क्वेश्चन है, उसके थ्री ऑप्शन दिए गए हैं। जो ऑप्शन हमारा राइट वाला है उस पर हमें राइट का टिक मार्क करना है। First, I feel so smart when I make art, तो क्या आएगा? From the things I throw away, from the things I buy, from the things that are gift to me. तो क्या आएगा? From the things I throw away. ठीक है, हम पोएम में से देख के ही हमारी सारी एक्सरसाइज को कंप्लीट करेंगे। तो फर्स्ट वाला राइट है। I like to save odd bites of art, to use another day, to throw away later, to give to the poor. तो क्या आएगा? टू यूज अनदर डे, ये हमारी लास्ट वाली लाइन है, टू यूज अनदर डे। तो क्या आएगा? फर्स्ट वाला। ओके, चलो ये कंप्लीट हो गया। चलो second, state if the following statements are true और फॉल्स। क्या दिया गया है हमें? ट्रू और फॉल्स दिए गए हैं। तो चलो देखते हैं, जहाँ पे राइट होगा वहाँ पे हम ट्रू लिखेंगे और जो रॉन्ग होगा वहाँ पे हम फॉल्स लिखेंगे। The poet feel so smart when he does art. तो क्या आएगा? ट्रू। जब वो आर्ट बनाता है तब वो स्मार्ट फील करता है। Second, he made four floating fish. तो क्या आएगा? फॉल्स। उसने कितनी फ्लोटिंग फिश बनाई थी? थ्री बनाई थी, फोर नहीं थी। Third, the poet thinks a coffee can becomes a drum. तो क्या आएगा? ट्रू। हम पोएम में देख सकते हैं a coffee can becomes a drum आ गया, यस। और कितनी फ्लोटिंग फिश बनाई थी? थ्री, इसलिए ये वाला फॉल्स हुआ, ये वाला ट्रू हुआ। The poet thinks the juice box has no use. तो क्या आएगा? फॉल्स, क्योंकि जूस बॉक्स तो यूज़ हो गया था। देखो यहाँ पे जूस बॉक्स को यूज़ करके क्या बनाया था? बन बनाया था। ठीक है, चलो लास्ट वाला, the poet doesn't use junk to make some art pieces. तो क्या आएगा? फॉल्स आएगा। ओके, तो ये हो गए हमारे ट्रू एंड फॉल्स। उसके बाद का देखते हैं, answer the following question in thirty to forty words. यहाँ पे दो क्वेश्चन दिए गए हैं, उसके आंसर हमें थर्टी टू फोर्टी वर्ड्स में लिखने हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, what are the waste things the poet use to make art. कि पोएट ने कौन कौन सी बेकार की चीज, सॉरी, कौन कौन सी बेकार की चीज़ें लेकर आर्ट बनाई। तो हमारा आंसर क्या आएगा? The poet use waste things like old foam tray, a coffee, paper scraps to make art. कि उसने आर्ट बनाने के लिए ये सारी चीज़ों का यूज़ किया था। तो ये हो गया हमारा फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर। सेकंड क्वेश्चन है, why does the poet feel smart. कि पोएट को स्मार्ट फील क्यों होता है? तो the poet feel smart when he makes art from things which he had throw away कि जो चीज़ों को फेंक देते हैं, उसमें से कला बनाते हैं, आर्ट करते हैं तो इसीलिए उसको स्मार्ट फील होता है, ठीक है? तो आपको भी ये दो क्वेश्चन के आंसर है, उसको नोट में राइट करना है। और हमारी जो उसके बाद की जो एक्सरसाइज है, वो हम हमारे नेक्स्ट वीडियो में स्टडी करेंगे।